तो आज हम लोग एक और चेप्टर दिखने जा रहे हैं जिसका नाम है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखते हैं इसमें बहुत ज्यादा कुईशन नहीं देखो छोड़ा टॉपीक है इसमें आपका लगो आलमस्ट ट्वन्टी कुईश्टिन्स हैं तो आपका बहुत जल्दी यह खतम हो जाएगा इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगए एक्चुल किया बोला जाए है अगर मोटा तार ए ठीक है या कोई केबल है तो उसमें जो आप जोड़ लगाते हो उसके लिए जो सोल्डिंग क्या जाता है उस सोल्डर में सबसे अच्छा कौन्सा होता है सबसे अच्छा पाफिवत कहुन कहनु सा है कौन走吧 इस सबसे पहले तो आपने कि इसमें कठोर सोलडर और नर्म सोलडर दो तरगा होता है आपने यह देख लिया मोड़े तारों में हम लोग यूWe करते हैं कठ फोर सुल्डर अब आपको यह जाना है कि यह कितने तरगा होता है यह ़ूरे लो था फिसमें तबस दो टरफ आप इसका नाम नाम है n यहांस पर अमला औरons तो आप इसको लिखहे ठीक है, spellter, solder आप लिख लो और यह जो बना जाता है यह बना जाता है तामबा यानि Cu प्लस ZN से किसे बना जाता है? तामबा और जिंक से अब इसमें ratio है आप देखो कोई भी चीज़ आप बनाते हो तो उसके ratio पे ही वो depend करता है तो इसमें ratio है इसमें अगर तीन टाइप का ratio यूज कहा जाता है क्या क्या पहला टाइप, दूसरा टाइप और तीसरा टाइप पहला टाइप में तामबा रहता है 50% ठीक है? और आपका जिंक जो है वो भी रहता है 50% दूसरा टाइप जो है उसमें तामबा रहता है और तीन वह थर्टीन परशेंट रहता है यह तीन तरह का है अब आपका इसपील्टर सूलडर कौसा सॉल्डर इसपील्टर सूल्डर अब दूसरा वाला सूल्डर जो अच्छा इसके यूज क्या जाता आपके लिए इस्पेल्टर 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 इस्पे जो कहां किया जाता है सोना चांदी जर्मन सिल्वर आजी धातवों में टाका लगाने के लिए ठीक है अगर आप सोना यानी गोल्ड गोल्ड सिल्वर ठीक है या जर्मन सिल्वर जो भी इन सारे materials में, इन सारे metals में, अगर आप इन सारे metals के बने चीजों में, अगर soldering करना चाते हो, या टाका लगाना चाते हो, तो आप किसका यूज़ करते हो? आप यूज़ करते हो, silver solder का, ठीक है? यह दो चीज़ आपको यहाँ से याद रखना है अगला question है, कि printed circuit board, जिसको हम लोग बोलते है PCB, PCB क्या होता है? यह होता है, printed circuit board इस पर छोटे components को solder करने के लिए कौन सा soldering परिक्रिया का use क्या जाता है? क्या बोला जा रहा है? PCB पर printed circuit board पर जो छोटे बहुत छोटे छोटे components होते हैं उसका soldering कैसे क्या जाता है? किसी को use करके तो उसको soldering क्या जाता है? तापमान यंत्रित आयरन के solder से, ठीक है? तापमान यंत्रित आयरन से solder क्या जाता है कि इसको PCB board पर जो छोटे छोटे components होते हैं important question है आप इसको याद रखना ठीक है? यह solder आपने देखा भी होगा जो बहुत सारे computer parts पर गरहे है या कुछ भी ऐसे होते हैं जहां पर बहुत छोटे छोटे parts होते हैं उसमें यह temperature control iron solder का use क्या जाता है soldering pre-create यानि soldering process में सबसे अधिक परियोग क्या जाने वाला solder में teen और lead का अनुपाद क्या होता है? तो सबसे अधिक जो soldering परिकरिया में use क्या जाता है उसमें teen और lead इसका अनुपाद क्या होता है? 63 इस्टू 37 क्या होता है? 63 इस्टू 37 यह है आपका teen और lead teen और lead इसका अनुपाद जो normally solder use क्या जाता है अगला question है कि norm solder जिसको आम लोग soft soldering बोलते हैं ठीक है? इसमें जो use क्या जाता है कितने temperature के मत इसको use क्या जाता है? कितने temperature के मत? यह लगबग 400 degree Celsius से कम temperature नर्म soldering जो होता है यह use क्या जाता है 400 degree Celsius से कम तापमान के लिए ठीक है? soldering परिकरिया के फ्लस्वरूप बनने वाले जोड में क्या विसिस्ता होनी चाहिए तो soldering परिकरिया के बाद जो जोड होता है जो joint बनता है उसकी क्या विसिस्ता है? उसकी विसिस्ता है सुस्क जोड नहीं हो यानि सूखा जोड नहीं हो बहुत बार आप देखते हो tender हो जाता है सुखा होगे तो वो असानी से तूट जाता है जोड पर अतिरित solder नहीं हो यानि ये दो metal को जोडा गया है इस पर इस तरह का extra solder material ना पड़ा हो ये सिर्फ joint इसने किया है बस जोड चमकदार एबं भरावा हो ठीक है? तो ये जो दो material को अपने जोडा है गुन है किसके? एक अच्छा soldering का, ठीक है? soldering परिक्रिया के बाद उसको इस टाइब कर दिखना चाहिए Electrician के उपयोग में आने वाले soldering flux में कौन सा रसायन उपयोग नहीं किया जाता है तो soldering flux के तरह किस रसायन का उपयोग हम लोग नहीं करते हैं, वो कौन सा है? वो है आपका, देखो zinc chloride, hydrochloric acid ammonia resin और resin, तो यह तीनो है यानि zinc chloride, hydrochloric acid resin यह सभी हम लोग यूज़ करते हैं तो क्या यूज़ नहीं करते हैं? ammonia, ठीक है? इसलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि यह soldering flux होता क्या है देखो, इसमें soldering में बहुँ ज़्यादा चीज़े आपके लिए new नहीं है, आप तो normally जानते हो एक soldering flux है जिसका use किया जाता है solder में ठीक है? तो इसका detail मैं अभी आपको बताता हूँ, soldering flux क्या होता है और कितने तरह का soldering flux होता है actually मैं आप देखते हो कि soldering करने के time में कुछ गीला पदार्त या कुछ ऐसा powdery पदार डालता है उसके बाद वो soldering करता है ठीक है? तो वो help करने के लिए उसमें होता है, चलिए देखते हम लो कितने type का होता है और कौन कौन से इसके example है example जादा जरूरी है आपको इसके लिए देखो flux में सबसे पहले आपको यह जाना है, flux होता है flux देखो, जो soldering element होता है ठीक है? उसके जो oxide लगा होता है उसको जल्दी से गर्म करने के लिए, उसको जल्दी से पिखलाने के लिए flux का हम लोग यूज करते हैं, यह आपके soldering जब आप soldering करते हैं तो यह अलग से उसमें डाला जाता है, ठीक है? ताकि वो जल्दी से गर्म हो जाए, जल्दी से पिखल जाए और आपका soldering असाने से हो जाए इसके लिए हम लोग यूज करते हैं flux अब आपको कुछ flux और important बातें याद रखनी है कि oxidation को रोकने के लिए इसको यूज किया जाता है ठीक है? oxidation को कम करने के लिए या oxidation को रोकने के लिए flux का भी यूज किया जाता है और दूसरा flux डालने के बाद जो जोड होता है वो थोड़ा जादा मजबूत हो जाता है ठीक है? इन सब चीज़ों को आपको याद रखना है अब आपको यहाँ से दूसरा चीज़ यह याद रखना है कि flux का chain आप किस basis पर करते हो तो तीन पॉइंट है जो आपको याद रखना है flux के chain के time में वह है soldering की पद्धिति यानि कौन सा soldering method आप यूज कर रहे हो दूसरा है solder के कारी-कारी तापमान यानि कितने temperature पर जो आप जिस चीज़ से soldering कर रहे हो वो solder कितने temperature पर काम कर रहा है तीसरा जोडने वाली धातूर यानि जिस metal को आप जोड रहे हो वो metal कौन सा है इन सब तीन चीज़ों पर depend करता है flux का chain यह आप से question पुछा सकता है flux का chain यानि selection of flux किस पर depend करता है तो तीन चीज़ों पर सबसे पहले method of soldering दूसरा किया temperature of solder और तीसरा है तो metal which is to be soldered ठीक है यह सारे चीज़ों पर depend करता है flux का chain अब चलो अब जो मैंने आपको बता है तो flux का type तो आपको यहां से याद रखना है दो तरह होता है flux flux कितने तरह होता है दो तरह है एक है corrosive और दूसरा है non-corrosive क्या है corrosive और non-corrosive तो आपको यह दो चीज़ याद रखना है कि flux दो तरह का होता है अब इससे ज़्यादा आपको यह example याद रखना है कि कौन सा corrosive है कौन सा non-corrosive है तो आपको यह याद रखना है ठीक है तो जिन flux में चार यानि base तथा अमल यानि acid की मात्रा होती है उसको बोलते है corrosive यानि base प्लस acid यह दोनों मिलके अगर कोई flux बना है तो उसको हम लोग बोलते है क्या corrosive flux एक्जामपल देखो क्या क्या है जिंक क्लोराइड, हैड्रोक्लोरीक एसीड, अमोनियम क्लोराइड यह बहुत important है एक्जामपल आपके लिए ठीक है तो आपको एक्जामपल यह दखना है corrosive आचा corrosive जैसे word आया यहां से आपको यह चीज़ यह दखना है कि इस पे जंग लगने का राता है जंग लग सकता है जिस metal को आप soldering करोगे हो सकता है कि बाद में अगर उसको अच्छे से साफ ना किया गया हो या उसमें कुचरा गया हो तो जंग भी लग सकता है उसमें यह इसका सबस्वे बड़ा डिमेरिट है और एक्जामपल क्या क्या है जीन क्लोराइड, हेड्रोक्लोरिक एसीड और यह तीन एक्जामपल है जो आपको याद आखना है कोरोशी फ्लक्स अब दूसरा है आपका नोन कोरोशी फ्लक्स नोन कोरोशी फ्लक्स ज़ाता है जिन फ्लक्स में छार और एसीड यानि बेस और एसीड की मात्रा बिलकुल भी नहीं होती है उसको हम लोग बोलते हैं non-corrosive flux तो acid और base वाले को बोलते हैं corrosive और जिसमें acid base नहीं है उसको बोलते है non-corrosive फिर से यहां पर भी आपका example ज़र रही है जितना भी तेल वाला atom है यह सब non-corrosive जैटून का तेल तार्पीन का तेल रेजीन और बोर एक्स यह बहुत इंपोर्टेंट आपके लिए ठीक है तो बोर एक्स अगर आप से पूछना होगा तो आपको पुछेगा बोर एक्स किस्तरा का फ्लक्स नोन-corrosive फ्लक्स यहां से आपका यह सब इनकर यह इंपॉर्टेन्ट है कि किस सोल्ड सोल्डर के लिए नो कौन सा फ्लक्स यूज़ करते हैं तो आप इसमें सब से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सोनां-चंती सोना-चंदी को अगर सोल्डरिंग करना है तो आप यूज़ करोगे Sohaga as Flux ठीक है? क्या यूज़ करोगे? Sohaga उसके बाद जस्त aug cure आगर आपको Solving करना है तो आप क्या यूज़ करोगे? Jink chloride ठीक है? क्या यूज़ करोगे? Jink chloride Actually, में ये सारा important है ये सबसे ज़्यदा important है में मैं वो बोल रहा हूं आप इसका screenshot ले लो और आप इसको पढ़ दे रहा ना क्योंकि सारा important आपसे पुछा सकता है और जो mainly हम लोग बहुत जादा use करते हैं वो है आपका resin ठीक है जिसको हिंदी में बोलते हैं यह यूज़ करते हैं और यह आपका incentive में यूज़ होता है और आपका aluminum के यह हम लोग यूज़ करते हैं aluminum केलडिंग में क्या यूज़ इसंडिंग में क्या यूज़ करते हैं लेकिन सारा इंपोर्टेंट है मैं बार बार बोल रहो हूँ, सारा इंपोर्टेंट आप सारा HYाद करना। जोड़ पर बढ़ाने के लिए... की जाती है उसका इस दो यूज er या तो रेजिस्ट में चैन्स को काम करना या चन्देक्ट को बढ़ाना यह प्रकता लूंट में कथनों पर भ्रत्स जो भी आपको स्थेटमेंट्स दिये हुए उस पर विचार कर ठीज़ा है और देखते हैं क्या क्या statement दिया हुए इस filter अभी हम लोगों ने देखाता है इस filter का गलनांग melting point silver shoulder से ज़्यादा होता है क्या ये सही है तो हाँ ये statement सही है हम लोगों ने ये देखाता है silver shoulder इसका गलनांग विंदू इस filter से कम होता है तो यानि इस filter का silver shoulder से ज़्यादा से यह स्टैट्मेंट सब्सक्राइब में ब्रेजिंग करने के लिए क्या जाता है यह भी सही है मैंने भी बताया तक इस फैल्टर आपका जो सोल्डर होता है उसका यूज क्या जाता है प्लंबर और मेटल सीट वेवसायों के द्वारा ठीक है और दूसरा पॉइंट मैंने आपको क्या बताया था यह है आपका यह दोनों क्या है इस फेल्टर और दूसरा है आपका silver, silver solder तो silver solder का यूज़ कहाता है gold, silver एक्षेक्टा में joints लगाने के लिए और दुसरा जो आपका नर्म वाला है ठीक है, उसका जो गलनांक बिंदू होता है वह silver solder से भी कम होता है, ये भी आप याद रखना तो सबसे पहले आपका हो गया कठोर solder जिसमें आपका 2 आया है, इस filter और silver solder, और दूसरा है नर्म solder, जिसमें, जिसका जो melting point होता है, वह silver solder से भी कम होता है कुछ points हैं जिसको आप याद रखना है, तो इसका अंसर क्या हो जाएगा, इसका अंसर हो जाएगा C, एक और दो दोनों कथन सही है, अगला question है, aluminum की वस्तवाँ को जोड़ने के लिए, निम्न धात्वाँ का mist run कितना परतिसत होगा, जिसका solder प्रयूद किया जाता है, यानि aluminum की वस्तवाँ को जोड़ने के लिए, आप जो solder यूज़ करते हो, उसमें जो धातू होता है, उसका जो ratio है, वो क्या है, यह आपको पुछा जा रहे है, मैं आपको सही आंसर पतालता हूँ, यह है, थीक है यानि tene जो होना चाहिए, वो होना चाहिए 70%, और zinc जो होना चाहिए, वो होना चाहिए 25%, aluminum जो होना चाहिए 2%, यह कहां use किया जाता है, amino की वस्तों को जोडने के लिए जो सोल्डर यूश करता हुआ एक मिष्धातु का होता है और उस मिष्धातु में यह चार समय पहता है टीन जिंक अलुमिनियम और फॉसफर टीन ठीक है इसमें से टीन जोगा वस्ते बड़ी परसंट उसमें मिला जाएगा जिंक को ट्वंटी 5 परसंट मिला जाएगा अलुमिनियम को 3 परसंट और फॉसफर टीन को दो परसंट यह इंपोर्टेंट है आप इसको याद अखना ठीक है विद्यूद सोल्डरिंग में परियुक्त होने वाले सोल्डर वायर का गलनांख यानि मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है तो विद्यूद इसका उपविव परियूद सोल्डर के रूप में एलेक्रिसियन सोल्डर में स्टेकर के लिए जाता है कि अपको वहीं ठीक है आपने अभी सारा एक्जामपल देख लिया कि कौन कौन सा उसमें फ्लक्स यूज़ किया जाता है कौन-कौन और क्या होता है तो आ शोल्डरिंग परिक्रिया के दौरान चालक की सतह पर ऑक्साइड को घुलाने के लिए होता है उसको क्या करते हैं अभी मैंने आपको बताया था कि सोल्डरिंग फ्लक्स क्या होता है तो सोल्डरिंग फ्लक्स वह होता है जो चालक की सतह पर ऑक्साइड को घुलाने के लिए क् का अंसर क्या हो जाएगा आप का अंसर हो जाएगा s sacrificing flux ठीक है कि है स्टेनले स स्टिल की πα्रक्स कौन सा व्लक्स परियोग होता है यानि स्टेनले सिस्टील में कौन सा फ्लक्स हम लोग योस करते है तो cuba i gblog सी तुरिक करना हो था हम इसमें बहुत इंपोर्टेंट है आपको फ्लक्स से बहुत सारे कोईशन पूछाते हैं और बहुत जादा कोईशन आपको किसी चीज़ से बनता नहीं है इसमें फ्लक्स जोड़ी जाने वाली धात्मों की सतह के ऑक्सी करन को बढ़ाता है क्या बोला जा रहा है कि जोड़ी जाने वाली सतह के ऑक्सी करन को बढ़ाता है ऐसा तो नहीं करता है ठीक है उसमें जो ऑक्साइड होता है उसको गुलाने के लिए हम लोग यूज करते हैं इसको ठ करता है यह सही है कि जो फॉलक्ष सोल्डर है सोलडर जिशरी से लिक करते हैं उस सीजो को ौब भाने में यह बद करता है नहीं तो पिघलने में और ज्यादा ड़ीया किया टार्व्ह ग्लत अपका आसर हो जागा बी केबल सतन क थन दो समान पॉर्ट लेडल वो सुल्डर की सहता से समान केविल जोड़ों के चार नंबरों को किसी संस्थान में जोड़ा गया है ऐसा पाया जाता है कि चौथे जोड़ की गुनवत्ता ठीक नहीं है यानि उसका सत्र मन वह बहुत उचीत नहीं है तो इसका कारण क्या हो सकता है अब देखो क्या बोल रहा है यहां पर आपको यह पता होना चाहिए कि यह समान पॉर्ट लेडल क्या है तो देखो समान पॉर्ट लेडल जो यहां बोल रहा है यह पॉर्ट लेडल एक विधी है सोल्डिंग के कुछ-कुछ विधिया होती है जो देखो यहां से दो चीज़ें आपको जाने साथ से पहले मैं आपको बताया फ्लक्स का टाइप और दूसरा है सोल्डर का विधी ठीक ह आपको जानना है तो मैं आपको बताता हूं डेटेल से पहले इसको डिल कर लेते हैं क्या बोल जा रहा है कि समान पॉर्ट लेडल वह सोल्डर के सहता से आप चार केवल है किसी भी सहस्थानी किसी भी और्गनाजेशन में कोई सोल्डिंग करने वाला गया वहां पे चार यह जा रहा है देखो यह जो पॉट लेडल है पॉट लेडल वीधी में क्या होता है कि एक पॉट रहता है ठीक है उसमें करची यूज किया जाता है जिसको लोग लेडल बोलते हैं हplain error इसंने लिए इसका इंगलीज में बढ़ था है तो कड़ची ऐस कर यह सोल्डिंग करते है जिसके चैनल सेम इंकाल करना यहां डाल देते हैं अभी हो यहां अभर आपने सोल्डिंग कीया तब तक यह ठंडा हो जाता है फिर से इसको गर्म करते हो फिर यह ठंडा हो जाता है फिर से आप इसको गर्म करते हो फिर से इसको सोल्डिंग करते हो और फिर से गर्म करते हो फिर से सोल्डिंग करते हो तो इस तरह से बार बार गर्म करने से इसमें हो क्या रहा है कि बार बार जब गर्म क का Quality है वह खराब हो जाता है जो पहला Solder इसमें सबसे बढ़ियां होगा दूसरा वाला उससे थोड़ा ठीक खराब होगा उससे थोड़ा खराब होगा तीस रा चाहर और चौथा उससे भी कराब हो जाएगा इसलिए इस मेठर से जब कर दिया जाए ठीक है बार-बार जब आप गर्म करोगे तो फिर प्रोब्लम आती है और लाश्ट में क्या होगा कि टीन गया बोजाए इसके करन से सोल्डर स्मूथ नहीं होगा यह आपका अंसर ए था अब देखो मैं यहां पर आपको फटा-फट बता देता हूं कौन-कौन स चाहिए ठिक है बтовं सोल्डिंग मे जोड़ारा है कि सोल्डर काडस का और वार बार पूझा जाता है। इसमें देख लो आप या होता कि स्थी इस तरह से। इसमें क्या गरते हैं, यह आपको सटाकेτί आप celery कर देता हैं, उसके लिए इसको सब चीज इंपोर्टेट नहीं है बस आपको मेथाड पता होना चाहिए कि सोल्डिंग आयन एक मेथाड है ठीक है और देखो यहाँ पे आपको बस इतना याद रखो तो आपको काम चल जाएगा सोल्डर कार्ड को जोड पर पिगलाया जाता है नो की सोल्डिंग आयन की बिट पर पिगलाया कर उसे जोडा जाता है ठीक है तो यहाँ से आपका यह क्लियर हो गया है सोल्डिंग कार्ड जो होता है वो जोड जहाँ पर डालना है यहाँ पर डालकर पिगलाते हो उसके बाद स iayon से उसको उसमें चिपका देते हो स्लें अधाल के यह आपका स्ल्डिंग आयन मेथड था दूसरा मेथड़ जो आपका यह आपका ब्लो लेंप मेथड कैकर ब्लो लेंप मेथड दो ब्लो लेंप जैसे नाम से पृणबान जोड़ले को पिगलाकश है यह जोडए उसको भर देते हैंगा लिएका का शॉल्डर यहांपर आपको प्जोड़ना है यहांपर आपने फ्लक्स लगाए दोनूं साइट देखो कपड़ा से पकड़ा गया उसके बाद फिर आपने ब्लूंख swap इसको पिगला के यहां पे जोड़ को भर दिये तो यह होता है blow lamp method ठीक है? इसके बाद अगला है आपका soldering, पात्र और कर्ची द्वारा यह important है यह आपसे बार बार पुछा जाता है क्योंकि नाम से थोड़ा अलग है ठीक है? इसको इंगलिस में आप याद रखो soldering pot and ladle soldering pot and ladle method इसको क्या बोलते है? soldering pot and ladle method इसमें हम लोग क्या करते हैं? आप देखो इसमें दो आपको यहां पे pot दीख रहा है यहां पे दो नहीं यह एक ही का अगला step है आप क्या करते हो? एक pot लेते हो ठीक है? उसमें जो solder rod है उसका एक टुकडर डाल देते हो और फिर उसको गर्म करते हो क्या करते हो? blow lamp के द्वारा इसको हम लोग गर्म कर देते हैं यानि आपने solder pot में डाला और blow lamp के द्वारा आपने गर्म किया उसके बाद फिर आप कर्षी जो यूज़ करे हो यहाँ पर ladle यह ladle जो यूज़ करे हो इसके help से आपको जहाँ solding करना है वहाँ पर डाल देते हैं तो इसके यह आपका बीच का छेड़ है जहाँ पर आपको solding करना है joint है इसमें आप डाल देते हो कर्षी से ठीक है इसको हम लोग बोलते हैं soldering pot method soldering pot and ladle method मैं देखो ज़्यादा time इसमें नहीं दे रहा है क्योंकि आपके लिए नाम important आपको नाम आ गया और क्या होता है उसमें वो आ गया बस आपके लिए काफी है इसे ज़्यादा question आपसे नहीं note on करना है कि sweating method एक नर्म soldering method है अपने दो soldering method पढ़ाता हूँ वहाँ पर कठोर soldering या नहीं hard solder और soft solder तो यह soft solder method है कौन सा sweating method इस process में क्या करते हैं कि जिस part को जोड़ना है उसकी सता पर पहले tinning की जाती है यहाँ पर जिसे मनलों यह जोड़ना है तो पहले आपने इसका क्या क्या आपने tinning कर दिया है ठीक है इसके पर साथ जोड़े जाने वाले दोनों पार्टों की सता पर solder की coating चड़ा जाती है यानि यह आपने tinning की उसके बाद इसके ऊपर जो छेट आपने फिल कर दिया उसके बाद ऊपर आपने solder की coating चड़ा दी ठीक है उसके बाद दोनों पार्टों को सन्यूदी कर clamp लगाया जाता है और फिर जोड़े जाने वाले अस्थान पर flux लगा दिया जाता है ततपसास उसे गर्म कर दिया जाता है ठीक है तो आपने क्या क्या है यहाँ पर सबसे पहले आपने tinning किया उसके बाद आपने solder लगाया ठीक है उसके बाद इसको clamp करके fix कर दिया ताकि इदर उदर हो ना ठीक है उसके बाद आप क्या करते हो उसके बाद इस पर लगाते हो flux ताकि आसानी से जो solder आपने लगाया ठीक है यहां वाला यह है आपका टिनिंग शोल्डिंग आया यहां पर आपका जोएंट है ठीक है और यह आपका नॉन मेटलिक प्लेट है तो आप इस इसको फिगर को एक वार अच्छे से देख लो फिगर आपके दिमाग में रहेगा तो आप कोई भी मेथड को आसानी से बत अगला है आपका टीप स्रोलिंग बोड अब नाम से क्लियर होगा आपको डीप स्रोलिंग बोड यानि यहां पर पर कुछ एक पॉट यहां इस चीज को यूज करते हैं हम लोग PCB के PCB में करने के लिए PCB यानि प्रिंटेट सर्कीट बॉर्ड आप देखते हैं प्रिंटेट सर्कीट बोर्ड जो होता है प्रिंटेट इसमें चीज़ों के parts को solding करने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं हम लोग यूज़ करते हैं deep method इसमें क्या करते हैं आपका एक utensil होता है उसमें आप solder element को डालके और उसके बाद उसको गर्म करके पिलाया हो रहता है ठीक है melt किया हो रहता है आप इसमें direct वो जाके डूबो देते हो deep कर देते हो जिसके वो sorry soldering हो जाता है ठीक है मैं इसका figure आपको दिखाता हूँ कैसा है देखो यह है आपका उसका figure आपने यहाँ पे क्या क्या है आपने यहाँ पे पहले से solder तयार करके रखा है solder element को आपने गला कर रखा है ठीक है इसके बाद आप क्या करते हो एक धागा के वज़े से इसको dip कर देते हो धागा के help से और फिर इस पे पूरी तरह से soldering हो जाता है ठीक है तो यह आपको याद रखना है और दूसरा method जो है इसका बाद है यह है आपका soldering machine के द्वारे machine द्वारा soldering तो इसमें आपको याद क्या रखना है इसमें कुछ याद नहीं रखना है आप machine जानते है और machine से हम लोग यूज do पूछे नहीं जाते है और बस आपको नाम याद रखना है अब देखो अगला question है कि निम चित्र में कौन से soldering विधी प्रदस्कित की गई है तो मैंने आपको बताया बाता को soldering का method क्या क्या है कौन क्या है तो आप देखो एक पात्र यूज क्या गया दूसरे पात्र में आपको यह इस टाइप का कुछ कुछ चीजें दिख रहे हैं यह method किसका है यह आपका soldering पात्र और कर्ची विदी जिसको हम लोग नहीं इंग्लिस में क्या दिखाता है इसका नाम क्या है इसका नाम है soldering pot and ladle क्या soldering pot and ladle method तो आपका answer भी हो जाएगा अगला question एक soldering iron का bit किसी का बनाता है तो आपको एक figure दिया हूँ है और पूछा गया है कि चित्र में x किसे संकेत दे रहा है यह x क्या है आपने देखा था जब मैंने आपको बताया है वहाँ पर आपका पिक्चर भी आपको दिखाया था कि कौन सा स्वेटिंग मेथड किसी इसका है और डिपरजेंटेशन कैसे हम लोग करते हैं यह वाला कौन सा था यह वाला जो पिक्चर दीख रहे आपको, ये कौन सा children method था, ये था by sweating. क्या था? sweating method था न? sweating method sweating method में हम लोग यहां पे क्या use करते हैं? यह है आपका soldering iron, क्या है? soldering iron तो आपका आपका आपसर क्या हो जाएगा? ए ये soldering iron है, ठीक है? अगला question 1, soldering द्वारा बनाया गया जोड होता है, तो देखो, आपको जब आप option देखोगे, तो आपको एक दिखेगा ब्रेज्ट जोड, ठीक है यह ब्रेज्ट जोड क्या है, इसमें देखो actually होता क्या है, पहले मैं answer बता देता हूँ, क्या है, कि soldering द्वारा बनाया गया जोड, ब्रेज्ट जोड से कमजोर होता है, क्या होता ब्रेज्ट जोड से कमजोर होता है, अब आपको यहाँ से यह पता होना चाहिए, कि ब्रेज्ट जोड है क्या, actually मैं देखो इस तरह के जोड में क्या क्या जाता है, यहां पर पर जोड लगाना है यहां पर रखके और फिर इसको हीट कर देते हैं ताकि यह मेल्ट होके इसके सारे जो जोएंट है जो भी इसमें जो छेद बचा हुआ है वह सारा फिल हो जाए और यह आपस में जकर लें सुकने के बाद यह अची तरह से पकड़ लेगा इसको बोलते हैं braged jord, जो बहुत ही मजबूत होता है, ठीक है? क्योंकि आप देख रहे ना इसमें सारा जो metal है, वही feel होता है, और फिर सुखने के बाद वो same हो जाता है, सिर्फ इसका melt करने के time में, इसका melting point कम होता है, इसी करण से इससे पहले ये melt हो जाता है, और आसानी से जम जाता है, ठीक है? इसको बोलते हैं, braged jord तो braged jord आपके soldering से ज़्यादा मजबूत होता है, ये आपको यादा रखना है, ठीक है? तो के friends, ये था हमारा soldering से कुछ important questions, छोड़ा chapter था, लेकिन आपके लिए important था, ठीक है? चलिए फिर से मिलता हम लोग अगले chapter में till then, take care, bye bye